Hello dear students, welcome to the English classes of Sajid sir. Dear students, आज की वीडियो क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में अपन एक नए टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं। उस नए टॉपिक का नेम है factual description. जैसे कि बच्चों आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, factual description report राइटिंग के ऑप्शन में पूछे जाने वाला है। और अपन प्रीवियस वीडियो में भी चर्चा कर चुके हैं कि रिपोर्ट वाले पार्ट से तीन पर्सन एग्जाम में पूछे जाएंगे। दो पर्सन रिपोर्ट राइटिंग से संबंधित होंगे और एक जो पर्सन होगा वो होगा factual description से संबंधित। तो अब तक अपन रिपोर्ट राइटिंग पढ़ चुके हैं। रिपोर्ट राइटिंग में अब तक अपन ने पढ़ा कि रिपोर्ट राइटिंग में रिपोर्ट दो प्रकार की होती है, एक report on event से संबंधित और दूसरा है एन एक्सीडेंटल रिपोर्ट। तो बच्चों इन दोनों से एक एक पर्सन एग्जाम में पूछा जाएगा और जो तीसरा जो पर्सन पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा factual description वाला। तो फैक्चुअल factual description क्या होता है यह आज की वीडियो में अपन समझने वाले हैं। तो बच्चों इन तीन में से आपको एक करना होगा और आपको हंड्रेड वर्ड्स के अंदर आपको एग्जाम के अंदर लिखना होगा। तो बच्चों factual description क्या होता है वो आज की वीडियो में अपन समझने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर वॉच करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। चैनल को आप आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और रिपोर्ट वाली वीडियोस अभी तक आपने वॉच नहीं की है तो उन सभी वीडियोस के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाले जा रहे हैं, वहाँ से आप उन वीडियो को वॉच कर सकते हो। तो चलो बच्चों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ा सा आप पहले अपन जान लेते हैं factual description बच्चों होता क्या है। फैक्चुअल का मतलब क्या होता है बच्चों? वास्तविक, और डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है? वर्णन। एक साथ अर्थ लेंगे वास्तविक वर्णन कि किसी घटना का, किसी व्यक्ति का या किसी स्थान का या कोई प्रक्रिया है उसका यानी कि वास्तविक वर्णन करना ही क्या कहलाता है? factual description कहलाता है। बच्चों जो अपन ने, और ये factual description क्या है, एक राइटिंग चैप्टर ही के अंदर ही आता है। जैसे अपन ने रिपोर्ट पढ़ी थी, आर्टिकल या स्पीच पढ़ा था, उसी से संबंधित बच्चों ये है। तो सबसे पहले अपन इसकी थोड़ी परिभाषा समझ लेते हैं। हालांकि परिभाषा एग्जाम में नहीं आती है, आपके एग्जाम में तो कोई टॉपिक दिया होगा और उसके ऊपर आपको फैक्चुअल यानी डिस्क्रिप्शन करना होगा, वास्तविक वर्णन करना होगा। तो अपन समझ लेते हैं factual description क्या है। इज ए राइटिंग, ये एक लेखन है, that describes जो कि वर्णन करता है, ए पर्सन कोई व्यक्ति का वर्णन करता है, पैलेस कोई स्थान का वर्णन करता है, इवेंट या कोई घटना है उसका वर्णन करता है, और एक्सप्लेंस या एक्सप्लेन करता है ए प्रोसेस यानी कोई प्रोसेस है, प्रक्रिया है, उसका वर्णन करता है, in a matter of fact way, मतलब वास्तविक ढंग से उसे क्या कहा जाता है? factual description कहा जाता है। अब बच्चों अपन समझते हैं Types of factual description कि factual description है उसके कितने प्रकार है। तो बेसिकली फैक्चुअल जो डिस्क्रिप्शन है ये पांच प्रकार की होती है। सबसे पहली है पर्सन बेस्ड, यानी कोई व्यक्ति आधारित, यानी कि व्यक्ति आधारित factual description, जैसे कि आपके एग्जाम में प्रश्न आ जाएगा कि write a factual description on Mahatma Gandhi in about hundred words. तो यहाँ पे बच्चों अब आपको लिखना किसके बारे में है, कोई पर्सन के बारे में आया है, कोई पर्सनैलिटी के बारे में आया है, तो आप उससे संबंधित बातें लिखोगे और वो भी यानी कि वास्तविक बातें। जैसे महात्मा गांधी का आ गया तो आप लिखोगे महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, उसकी एजुकेशन क्या थी, उसके माता पिता कौन थे, उसकी अचीवमेंट क्या थी। उसी तरह से एपीजे अब्दुल कलाम का आ जाए तो आप एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में लिख दोगे। कोई भी पर्सनैलिटी का बच्चों प्रश्न पूछा जा सकता है। अब दूसरा बच्चों यानी कि पूछा जा सकता है पैलेस बेस्ड, कोई यानी स्थान से संबंधित यानी कि या हिस्टोरिकल पैलेस का आ जाए बच्चों, हिस्टोरिकल पैलेस का आ जाए, जैसे यानी कि ताजमहल का आ जाए या और कोई दूसरा आ जाए, रेड फोर्ट पे आ जाए, तो उस पे यानी कि आपको यानी लिखना हो तो ताजमहल के बारे में यानी कि ये किसने बनाया, कब बनाया, क्यों बनाया, किसकी याद में बनाया, तो ये आपको यानी कि एकदम वास्तविक वर्णन करना होगा। या बच्चों आ सकता है ऑब्जेक्ट बेस्ड, ऑब्जेक्ट बेस्ड जिसके अंदर यानी कोई ऑब्जेक्ट का दे दिया, यानी कंप्यूटर दे दिया कि write a factual description on किसके ऊपर, कंप्यूटर। तो आपको अब किस पे लिखना होगा, कंप्यूटर के बारे में बातें लिखनी होगी बच्चों। ये एक लेख की तरह ही आपको लिखना है। या event बेस्ड, event बेस्ड कि आपने कोई annual function सेलिब्रेट किया है, गांधी जयंती बनाई है, फेयरवेल पार्टी की है, या कोई कोई कैंप से संबंधित आ जाए, तो जैसे अपन ने रिपोर्ट की थी बच्चों सेम उसी तरह से लिखा जाएगा। इसमें केवल क्या नहीं लिखा जाएगा, रिपोर्टेड बाय नहीं लिखा जाता है और लगभग वैसा ही लिखा जाता है। आगे अपन समझ भी लेते हैं किस तरह से आप लिखोगे। या प्रोसेस बेस्ड, या बच्चों कोई प्रक्रिया यानी कि कोई भी काम है वो कैसे करे, प्रोसेस बेस्ड यानी कि factual description आ जाए, जैसे how to use ATM, ATM का यूज कैसे करें, तो इसमें एक प्रोसेस लगती है, एक प्रक्रिया लगती है कि पहले यानी कि ये बताया, पहले ये करना होता है, बाद में ये करना होता है। या how to open bank account, bank account कैसे खोले, या how to prepare tea, चाय कैसे बनाए, ये क्या है, प्रोसेस बेस्ड है। तो इनमें से यानी कि कोई भी एक एग्जाम में पूछा जाएगा और आपको सौ वर्ड्स के अंदर बच्चों लिखना होगा। उम्मीद करता हूँ कि factual description क्या होता है वो आपको समझ आ गया होगा। अब अपन क्या करते हैं, कोई एक टॉपिक पे factual description है वो सीख लेते हैं। तो सबसे पहले जो अपन factual description बच्चों सीखने वाले हैं उसका नाम है how to use ATM. बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप किस तरह से यानी कि लिखोगे वो देखिए। सबसे पहले बच्चों आपको क्या करना है, आपको जैसे मैंने लिख रखा है factual description, ऐसे आप लिख दीजिए, नए पेज से लिखना है। और उसके बाद आप नीचे वाली लाइन में क्या करोगे, जिस भी टॉपिक पे यानी कि आपको लिखना है वो क्या करोगे, उस टॉपिक का टाइटल लिखो। जैसे how to use ATM, ATM का यूज कैसे करें, या महात्मा गांधी पे आ जाए तो यहाँ पे आप टाइटल क्या दे दोगे, महात्मा गांधी। या कोई हिस्टोरिकल पैलेस आ जाए, ताजमहल आ जाए, तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, ताजमहल। अब आपको how to use ATM, ये कौन सा है? ये प्रोसेस बेस्ड है और ये इंपॉर्टेंट भी है। प्रोसेस बेस्ड पे यानी कि जैसे how to open a bank account, bank account कैसे खोले, या how to prepare tea, चाय कैसे बनाए, हाउ टू यानी कि यूज ATM, ATM का यूज कैसे करे, कि how to get reservation, कैसे रिजर्वेशन प्राप्त करें, इस तरह के टॉपिक पे बच्चों एग्जाम में factual description पूछा जा सकता है। इसके अंदर बच्चों अपन बताना क्या होता है, प्रोसेस वाइज यानी कि बताते हैं, पहले ये करेंगे बाद में ये करेंगे। तो कहने का मतलब ATM यूज करेंगे तो अब हम प्रोसेस बताएंगे कि पहले अपन ATM केबिन के पास जाएंगे, उसके ATM के अंदर जाएंगे, ATM मशीन के अंदर यानी कि जो जो यानी प्रोसेसिंग होगी उस अकॉर्डिंग अपन उसको फॉलो करेंगे। तो ये सारी बातें बच्चों अपन को बतानी होती है। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे how to use ATM, ATM का यूज कैसे करें, तो आप किस तरह से स्टार्ट करोगे कि फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम go to the ATM cabin, हम ATM केबिन के पास जाएंगे। कहने का मतलब ATM का यूज करेंगे तो ऐसा तो है नहीं कि घर पे है तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, ATM केबिन के पास जाना पड़ेगा, जहाँ पे ATM रखा हुआ है उस केबिन के पास जाएंगे और क्या करेंगे, इंसर्ट योर ATM कार्ड, हम अपना जो ATM कार्ड है वो इंसर्ट करेंगे, डालेंगे किसके अंदर, हॉरिजेंटली या वर्टिकली, यानी हॉरिजेंटली या वर्टिकली, यानी कि वहाँ पे एक स्लॉट बना होगा, इनटू द स्लॉट, यानी कि स्लॉट बना होगा, या तो हॉरिजेंटली होगा या वर्टिकली होगा, या तो लंबवत होगा या रेखीय होगा, यानी कि उस स्लॉट, उस खांचे के अंदर अपन यानी क्या करेंगे, ATM कार्ड डालेंगे। इंडिकेटेड ऑन द डोर, जो कि कहाँ पे इंडिकेट होगा, दरवाजे पे होगा। कहने का मतलब क्या है बच्चों, आप जब भी यानी कि ATM से पैसे लाने जाते हो तो सबसे पहले आपको ATM केबिन पे जाना होगा और ATM केबिन है उसके एक दरवाज़ा होगा और दरवाजे पे क्या होगा, स्लॉट बना होगा, या तो वह स्लॉट हॉरिजेंटली होगा या क्या होगा, वर्टिकली होगा, या तो लंबवत होगा या रेखीयत होगा। और आप उस स्लॉट के अंदर जो कि यानी दरवाजे में दिख रहा है उसके अंदर आप क्या करोगे, यानी कि अपना ATM कार्ड डालोगे। जैसे कहने का मतलब क्या है, अपन ताला यानी कि खोलते हैं तो चाबी डालते हैं, उसी तरह से वहां पर भी क्या होगा, ATM वाला जो डोर होगा ATM केबिन का, उस डोर पे यानी कि या तो हॉरिजेंटली या वर्टिकली क्या होगा, स्लॉट होगा, उसमें अपन ATM कार्ड है वो डालेंगे। अब क्या करेंगे, when the green light glows, जैसे ही अपन क्या करते हैं ATM वाला जो दरवाज़ा है उसके अंदर वो कार्ड डालेंगे तो क्या होगा, ग्रीन लाइट ग्लो होगी। When the green light glows, जब हरी लाइट जले तो पुश द डोर, आप दरवाजे को पुश करना जेंटली बड़े यानी कि आराम से, and enter the ATM cabin, और कहाँ प्रवेश कर जाना, ATM केबिन में प्रवेश कर जाना। कहने का मतलब क्या है, आपको अगर ATM केबिन का दरवाज़ा बंद मिले तो आप अपना ATM कार्ड निकालना और ATM केबिन का जो दरवाज़ा है वहाँ पे एक स्लॉट बना होगा, या तो हॉरिजेंटली होगा या वर्टिकली होगा। उस इंडिकेटेड स्लॉट में आप अपना यानी कि कार्ड डालना और जैसे ही आप कार्ड डालोगे तो वहाँ पे क्या होगा, अगर आपका कार्ड सही है तो वहाँ पे क्या होगी, ग्रीन लाइट ग्लो होगी। हरी लाइट जैसे ही जले तो आप दरवाजे को आराम से यानी कि धकेलना और आप ATM केबिन के अंदर चले जाना। अब देखिए बच्चों, अब आपको करना क्या है। ATM केबिन के पास आप गए, मतलब ATM केबिन के अंदर एंटर हो गए। अब आप इंसर्ट योर कार्ड अगेन, अब इंसर्ट मानी इंसर्ट मानी डालोगे, अपना कार्ड है, ATM कार्ड है, वो दोबारा डालोगे इनटू द स्लॉट, स्लॉट खांचे के अंदर, इंडिकेटेड ऑन द मशीन. अब आप कहाँ पे डालोगे, मशीन में एक स्लॉट होगा, यानी कि मशीन में एक खांचा बना होगा और वहाँ पे यानी कि लिखा हुआ भी होगा कि इंसर्ट योर ATM कार्ड, अपना ATM कार्ड डालिए। तो आप उस यानी स्लॉट के अंदर क्या करोगे, मशीन वाले स्लॉट के अंदर अपना ATM कार्ड है वो डालोगे। अब क्या करोगे, take it out, take it out, और उस ATM कार्ड को मशीन के अंदर डाल करके टेक इट आउट, उसे बाहर निकाल लीजिए। If machine allows, if the machine allows, अगर मशीन आपको अनुमति दे, otherwise wait for the completion, otherwise वरना अपन क्या करेंगे, इंतजार करेंगे completion of the transaction. Completion मानी पूर्ण होना, ऑफ द ट्रांजेक्शन मानी लेन देन, कि जब तक अपना लेन देन पूर्ण नहीं होता है तब तक अपन क्या करेंगे, वेट करेंगे। कहने का मतलब क्या है बच्चों, कई ATM मशीन ऐसी होती है कि जैसे ही अपन क्या करते हैं, पैसे निकालते हैं, ATM कार्ड मशीन में देते हैं तो तुरंत वो क्या कर देता है, हमें अनुमति दे देता है बाहर निकालने की। और कई मशीनें ऐसी होती है कि जब तक अपन ट्रांजैक्शन पूरा नहीं कर लेते हैं तब तक मशीन ATM कार्ड को यानी कि मशीन के अंदर ही रखती है। तो ध्यान रखना, टेक इट आउट, आप उस यानी ATM कार्ड को बाहर निकाल लेना अगर मशीन आपको अनुमति दे, अदरवाइज वेट फॉर, यानी कि अगर अब मशीन अनुमति नहीं दे तब आपको क्या धक्का नहीं करना है उससे, आपको इंतज़ार करना है जब तक आपका ट्रांजैक्शन न हो जाए, लेन देन पूर्ण न हो जाए। अब बच्चों क्या करोगे, जैसे आप ATM कार्ड डालोगे उसके बाद सिलेक्ट द लैंग्वेज, आप जैसे उसमें डालोगे उसमें यानी कि अपने आप ही आ जाएगा, लैंग्वेज लिखी आ जाएगी, उनमें से आप लैंग्वेज सिलेक्ट करना in which you want to transact, यानी कि वो लैंग्वेज जिसमें आप क्या करना चाहते हो, ट्रांजेक्ट करना चाहते हो, लेन देन यानी कि करना चाहते हो। कहने का मतलब अगर आपको हिंदी समझ में आता है तो हिंदी वाले पे टिक कर देना, अगर आपको इंग्लिश समझ में आता है तो इंग्लिश वाले को यानी कि क्या कर लेना, सिलेक्ट कर लेना। तो या तो कुछ ATM तो क्या कैसे होते हैं, स्क्रीन टच होते हैं और कुछ यानी बटन वाले होते हैं। स्क्रीन टच होते हैं उसमें तो आपको दिक्कत ही नहीं है, हिंदी सिलेक्ट करना है तो हिंदी के ऊपर यानी टच कर देना। अगर बटन वाले होते हैं, कीपैड वाले होते हैं तो हिंदी करना है तो हिंदी के बिल्कुल सामने वाला बटन आप प्रेस कर देना। तो जैसे ही आप लैंग्वेज सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद अगला ऑप्शन क्या आएगा, उसमें देखिए एंटर योर 4 डिजिट पिन, आप अपना 4 अंकों वाला यानी कि पिन यानी कि एंटर कीजिए। मतलब आपका जो पासवर्ड यानी कि पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर है वो अब आपको क्या करना पड़ेगा, एंटर करना पड़ेगा। When the ATM machine demands, कब आपको यानी कि अपना पिन एंटर करना है, जब ATM मशीन है वो डिमांड करे, आपसे ये कहे कि एंटर योर यानी कि पिन, आपका यानी कि पिन एंटर करे, तब आप 4 अंकों का यानी कि नीचे जो नंबर दिए होंगे वहाँ से आप प्रेस कर लेना। अब देखिए जैसे ही आप क्या करोगे, पिन एंटर करोगे, options will be appeared on the computer screen, option है वो अपीयर हो जाएंगे उस कंप्यूटर स्क्रीन पे। कहने का मतलब क्या है, जो ATM मशीन की जो स्क्रीन है उस पर कुछ ऑप्शन अपीयर होंगे। आफ्टर एंटरिंग द पिन, किसके बाद, पिन एंटर करने के बाद। अब आप क्या करोगे, यानी पिन जैसे ही आप एंटर कर दो तो चूज द अप्रोप्रिएट ऑप्शन, आप उचित ऑप्शन चुनना अमंगस्ट किन में से। अब देखिए जैसे ही आप पिन यानी कि आप टाइप कर दोगे तो वहाँ कुछ ऑप्शन निकले लिखे हुए होंगे, फास्ट कैश का, बैलेंस इंक्वायरी का, फंड ट्रांसफ़र का, या कैश विड्रा का, पिन चेंज या मिनी स्टेटमेंट। अब आपको जो भी यानी कि करना है उस यानी कि ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लोगे। जैसे आपको पैसे निकालने हैं तो कैश विड्रा वाले यानी कि ऑप्शन को क्या करना, यानी कि क्लिक करना। अगर आपको बैलेंस ही चेक करना है, पैसे वगैरह नहीं निकालना है, तब आप बैलेंस इंक्वायरी वाले को क्या करना, क्लिक करना। तो इस तरह से आप क्या करना, जो भी आप चाहते हो उनमें से आप चुन लेना। अब देखिए अब क्या करना है, विच सर्व्स योर पर्पज, कहने का मतलब क्या है, जो भी आपका उद्देश्य है उस हिसाब से आप जो भी ऑप्शन है उनको आप सिलेक्ट कर लेना। आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ट्रांजेक्शन, और जैसे ही यानी कि आप ट्रांजैक्शन आपका पूर्ण हो जाए, कहने का मतलब जैसे यानी कि पैसे वगैरह आपको निकालना है तो कैश विड्रा पे यानी कि आप करना, और जैसे ही आप विड्रा पे आप करोगे तो आपसे एंटर अमाउंट पूछा जाएगा, आप कितनी अमाउंट यानी कि निकालना चाह रहे हो वो अमाउंट टाइप कीजिए, ओके कर दीजिए, एंटर एंटर कर दीजिए। और अगर आपका कार्ड सही होगा, आपके अकाउंट में पैसे होंगे तो नीचे एक स्लॉट बना होगा, वहाँ से क्या हो जाएगा, आप पैसे प्राप्त कर सकते हो। और ये जब आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ट्रांजेक्शन आपका लेन देन पूरा हो जाए तो कलेक्ट योर कार्ड, आप अपना जो ATM कार्ड है वो कलेक्ट कर लेना, ले लेना। If you were not able, अगर आप एबल नहीं हुए हो टू डू इट बिफोर, यानी कि इससे पहले। कहने का मतलब क्या है, शुरुआत में अगर आप ATM मशीन से अपना कार्ड नहीं निकाल पाए हो तो अब आप क्या कर सकते हो, ट्रांजैक्शन के बाद उस ATM कार्ड को यानी कि ले सकते हो। कहने का मतलब शुरुआत में अपन ने देखा कि अगर मशीन आपको अलाउ करे तभी आपको क्या करना है, टेक इट आउट, उसे बाहर निकालना है, अदरवाइज वेट फॉर कंप्लीशन। अगर अदरवाइज आपको क्या करना है, ट्रांजैक्शन जब तक यानी पूरा ना हो तब तक उस ATM कार्ड को उसके अंदर ही रहने दीजिए। तो अब आप क्या करोगे, यानी कि लेन देन आपका हो गया है तो आप इसको यानी कि निकाल लोगे उस ATM कार्ड को। Keep your ATM card safe, आप अपने ATM कार्ड को सेफ रखिए for future use, future use के लिए। और you can do online shopping, और आप ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हो विद दिस कार्ड, इस कार्ड के माध्यम माध्यम से। और नेवर शेयर, कभी भी शेयर मत कीजिए योर पिन, आपका जो ATM का जो चार अंकों का पिन है वो टू एनीवन, किसी को भी यानी कि शेयर मत कीजिए। उम्मीद करता हूँ बच्चों आपको HowToUseATM, जो कि एक प्रक्रिया है कि पहले क्या करना होता है उसके बाद क्या करना होता है, इसी बेस्ड पे आधारित यानी कि factual description पूछा जाएगा। अब बाई चांस यानी कि how to prepare tea आ जाए तो आप इसी बेस पे यानी कि बनाओगे कि सबसे पहले अपन क्या करेंगे, स्टोव के पास जाएंगे, किचन में जाएंगे और स्टोव को यानी कि क्या करेंगे, जलाएंगे, और उसके बाद यानी उसके ऊपर जो भी है प्रोसेस है वो सारी प्रोसेस चाय बनाने की वो उसके अंदर लिख देंगे। या कैसे यानी कि बैंक अकाउंट खोले, तो इस तरह का कोई भी बच्चों आ जाए तो उम्मीद करता हूँ कि आप प्रोसेस वाला factual description आराम से लिख सकते हो। वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और आप स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हो। Thank you very much.